Hello dear students, welcome to KV primary world. आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास थर्ड की न्यू NCERT इंग्लिश की टेक्स्ट बुक संतूर को। So let us start with our unit number one. The name of our unit is fun with friends. Friends क्या होते हैं? दोस्त। और फन होता है मस्ती करना। तो इसमें हम करेंगे अपने दोस्तों के साथ मस्ती। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ नीचे आपको पिक्चर्स दी हुई हैं, एक पिक्चर स्टोरी दी हुई है, आप उसको देखेंगे और रीड करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Look at this picture story. इस पिक्चर स्टोरी को देखो। यहाँ पर क्या क्या दिया हुआ है? This is a duck, this is a hen. और ये है डक के बच्चे। डक के बच्चों को क्या बोला जाता है? डकलिंग्स। और ये हैन के बच्चे हैं। हैन के बच्चों को क्या बोला जाता है? चीक्स। ठीक है, चलिए अब रीड करते हैं। This duck says, come dear hen, let us go to the village fair. Dear hen, चलो गांव के मेले में चलते हैं। विलेज मतलब गांव और फेयर होता है मेला। Now this hen says, all right, ठीक है, let me bring my chicks. मुझे अपने चीक्स को लेकर आने दो। चीक्स कौन होते हैं? मुर्गी के चूजे। Now this duck says, come ducklings, let us go. जैसा कि मैंने बताया, डकलिंग्स कौन होते हैं? डक के बच्चे। तो डक अपने बच्चों को कहती है, चलो सभी डकलिंग्स चलते हैं। ये सभी कहाँ जा रहे हैं? गांव के मेले में। यहाँ देखो ये क्या है? We have reached the stream. अब ये जो डकलिंग है ये बोलता है हम स्ट्रीम पे पहुंच गए हैं। स्ट्रीम क्या होती है? स्मॉल रिवर, छोटी नदी। हम छोटी नदी पर पहुंच गए हैं। Now this chick says, I can not swim. Chick कहता है मैं तो तैर नहीं सकता। स्विम क्या होता है? तैरना। How shall we cross the stream? अब हम इस छोटी रिवर को कैसे क्रॉस करेंगे? Now duck says, I have a plan. मेरे पास एक प्लान है, एक योजना है। यहाँ देखो आपको पिक्चर में क्या दिखाई दे रहा है। यहाँ हम देखेंगे जो डक है उसने अपने ऊपर बिठाया है हेन को, और जो डकलिंग्स हैं उन्होंने बिठाया हुआ है सभी चीक्स को, क्योंकि चीक्स तो पानी में तैर नहीं सकते, लेकिन डक और डकलिंग्स तो पानी में तैर सकते हैं, इसलिए उन्होंने अपनी फ्रेंड्स की इस तरह से हेल्प की। Now discuss with your friends. First is, how many ducklings and chicks can you see in the picture? इस पिक्चर में आपको कितने डकलिंग्स दिखाई दे रहे हैं और कितने चीक्स दिखाई दे रहे हैं? चलिए काउंट कर लेते हैं। ये हो गए वन टू थ्री, थ्री हो गए चिक्स और वन टू थ्री, थ्री हो गए डकलिंग्स। तो हम यहाँ लिखेंगे the answer is three.
Second one, the duck and the hen, are they friends? How do you know? अच्छा ये बताइए, क्या डक और हेन फ्रेंड्स थे? आपको कैसे पता? यस, वे दोनों फ्रेंड्स थे, क्योंकि हम फ्रेंड्स के साथ ही घूमने जाते हैं, मेले में जाते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि वो दोनों फ्रेंड्स थे। Now how did the hen and the chicks cross the stream? Hen और चीक्स ने स्ट्रीम को कैसे क्रॉस किया? कैसे क्रॉस किया? डक ने हेन को अपने ऊपर बिठाया और सभी डकलिंग्स ने सभी चीक्स को अपने ऊपर बिठाया और इस तरह से उन्होंने स्ट्रीम को क्रॉस किया। So the answer is the hen sat on the duck and the chicks sat on the ducklings. Hence they crossed the stream. Next one, have you ever helped your friend? How did you help? क्या आपने कभी अपने फ्रेंड की हेल्प की है और कैसे की है, ये तो आपको ही बताना पड़ेगा। Next one, did you feel happy to help your friend? क्या आपको अच्छा लगता है? यस, ऑफ कोर्स, जब हम अपने दोस्तों की मदद करते हैं तो हम सबको बहुत अच्छा लगता है। Now the next one, match the following animals with their young ones. यहाँ देखो नीचे कुछ एनिमल्स दिए गए हैं और यहाँ दिए गए हैं उनके यंग वंस। यंग वंस मतलब उनके बच्चे। तो आपको उन सभी एनिमल्स को उनके बच्चों के साथ मैच करना है। चलिए पहले हम एनिमल्स के नेम रीड करते हैं। This is duck, hen, cow, cat, dog. Right side में दिए हुए हैं young ones. This is kitten. Kitten किसका बच्चा होता है? कैट का। काफ, काफ होता है बछड़ा यानी कि काव का। पपी, पपी बच्चा होता है डॉग का। डकलिंग, डकलिंग बच्चा होता है डक का। चीक, चीक किसका बच्चा होता है? हेन का। तो इस तरह से आप इनको अपने आप मैच करेंगे। So this is all about our picture reading. Let's meet in the next chapter. Till then keep learning.